नमस्कार दोस्तों, उत्तर प्रदेश के सियासी हलचल के बाद अब बिहार के सियासत में भी बड़ी हलचल शुरू हो गई है। बिहार में नीतीश कुमार की सरकार अब ज्यादा दिन तक नहीं चलेगी। भारतीय जनता पार्टी से हटने के बाद यानी एनडीए से बाहर होने के बाद नीतीश की सरकार कांग्रेस के समर्थन से बनेगी। यह बयान कोई और नहीं बल्कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के बेहद करीबी माने जाने वाले बिहार के दिग्गज नेता ने दिया है, जिसके बाद बिहार में एक बार फिर सियासी पारा चढ़ गया है। इतना ही नहीं, अब कांग्रेस ने भी दावा कर दिया है कि नीतीश सरकार अपना कार्यकाल पूरा नहीं कर पाएगी, सत्ता में महागठबंधन लौटकर सरकार बनाएगी। जी हाँ दोस्तों, नीतीश कुमार के सबसे करीबी किस दिग्गज नेता ने दावा कर दिया है कि नीतीश कुमार की सरकार जल्द गिर जाएगी और कांग्रेस के समर्थन से सरकार बनेगी। इन दोनों खबरों के बारे में आपको डिटेल से बताएंगे, लेकिन इससे पहले आपको क्या लगता है, क्या बिहार में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है? क्या बिहार में कभी भी महागठबंधन की सरकार बन सकती है, जैसा कि बिहार के मुख्य विपक्षी पार्टी ने बड़ा दावा कर दिया है? आपको क्या लगता है? आप अपनी राय कमेंट कर जरूर बताएं। साथ ही इस वीडियो पर अपना एक लाइक जरूर दें, क्योंकि आपका एक लाइक ही हमारे मेहनत का असली फल है। और साथ ही चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकॉन को जरूर प्रेस कर लें, जिससे कि सभी खबरों का अपडेट आपको तुरंत मिल सके। जहां दोस्तों, आपको बता दें, कुछ दिन उत्तर प्रदेश में सियासी घमासान मचा, लेकिन अब बिहार में भी सियासी घमासान शुरू हो गया है, जहां एक दिन पहले ही एलजेपी को तगड़ा झटका देते हुए उनके पांच विधायकों ने बगावत कर दी। तो अब नीतीश कुमार की सरकार जल्द गिरने का दावा कर सनसनी फैला दिया गया है। जी आपको बता दें, बिहार की राजनीतिक गलियारों में इन दिनों बिहार के चर्चित जिला सिवान की भी खूब चर्चा हो रही है। कभी एमएलसी टुन्ना पांडे की तो कभी शहाबुद्दीन के बेटे ओसामा के समर्थन को लेकर राजनीतिक बयानबाजी शुरू है। लेकिन मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के बेहद करीबी ने यह बयान दे दिया कि बिहार में भारतीय जनता पार्टी और जेडीयू का गठबंधन टूट जाएगा। जी आपको बता दें, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के सबसे करीबी बड़रिया से पूर्व विधायक श्याम बहादुर सिंह ने बड़ा बयान दिया। उन्होंने बयान देते हुए सीधे सीधे कहा कि बिहार में भारतीय जनता पार्टी और जेडीयू का गठबंधन टूट जाएगा। जी आपको बता दें, बिहार के चर्चित खान ब्रदर्स के रईस खान से अपने आवास पर घंटों मुलाकात के बाद पूर्व विधायक श्याम बहादुर सिंह ने मीडिया से बातचीत की। बातचीत करते हुए कहा कि बिहार में सीएम नीतीश कुमार की सरकार अब ज्यादा दिन तक नहीं चलेगी। साथ ही श्याम बहादुर सिंह ने भारतीय जनता पार्टी पर भी गंभीर आरोप लगाए। आरोप लगाते हुए कहा कि भारतीय जनता पार्टी ही मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को बर्बाद कर देना चाहती है। भारतीय जनता पार्टी नहीं चाहती है कि नीतीश कुमार बिहार के मुख्यमंत्री बने रहें। इतना ही नहीं, नीतीश कुमार के सबसे करीबी एवं पूर्व विधायक श्याम बहादुर सिंह ने यहां तक दावा करते हुए बयान दे दिया कि भारतीय जनता पार्टी से हटने के बाद यानी एनडीए से बाहर होने के बाद जेडीयू यानी नीतीश कुमार की सरकार कांग्रेस के समर्थन से बनेगी।
बीजेपी और जेडीयू का गठबंधन क्या लग रहा है कि कितने दिनों तक चलेगा, कब तक टूट सकता है?
बहुत नज़दीक बा बहुत नज़दीक बा।
हम्म कितने दिनों तक एक आंकड़न बताइए।
भाई दिन तो ना बताए लेकिन बहुत नज़दीक बा।
जी मतलब कि बीजेपी से हट के भी आप सरकार बना सकते हैं, कैसे बनाएंगे थोड़ा बताइए।
पक्का। हम्म? अरे जो आरजेडी के लोग congress के लोग congress पूरा फुल फुल हमारा समर्थन में बा।
श्याम बहादुर सिंह ने दावा करते हुए कहा कि सब कुछ बात चल रही है, इसमें किसी भी तरह से घबराने की जरूरत नहीं है। श्याम बहादुर सिंह ने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से आग्रह करते हुए कहा कि बहुत हो गया, अब आम जनता के बीच चुनाव करने के लिए चलना चाहिए। साथ ही पूर्व विधायक श्याम बहादुर सिंह ने भारतीय जनता पार्टी को चेतावनी भी दे दी। चेतावनी देते हुए कहा कि अगर बिहार में सरकार गिरती है तो उत्तर प्रदेश में योगी की कुर्सी और देश में मोदी की कुर्सी हिल जाएगी। उनका कहना है कि क्योंकि देश में मोदी योगी के बाद नीतीश कुमार ही सबसे बड़ा चेहरा है जो कि देश के प्रधानमंत्री बनेंगे। अब श्याम बहादुर सिंह के इस बयान के बाद बिहार में राजनीतिक सरगर्मियां और भी तेज हो गई हैं। वो इसलिए भी तेज हो गई हैं क्योंकि पिछले दिनों jitanrammanjhi और मुकेश सहनी जो कि एनडीए के घटक दलों में से हैं, उन दोनों ने आरजेडी के मुखिया लालू प्रसाद यादव से बातचीत की थी। बातचीत के बाद एनडीए में शामिल मुकेश सहनी ने पत्रकारों को जवाब देते हुए कहा था कि इस बातचीत को पर्दे में रहने दीजिए, क्योंकि पर्दा उठ गया तो भेद खुल जाएगा। हालांकि क्या बातचीत हुई थी लालू प्रसाद और मुकेश सहनी के बीच, इस बात का खुलासा तो अब तक नहीं हो पाया, लेकिन कहीं न कहीं राजनीतिक गलियारों में यह बात चलने लगी कि महागठबंधन की सरकार बनाने के लिए ही लालू प्रसाद यादव ने मुकेश सहनी से सहयोग की मांग की होगी, लेकिन वास्तव में क्या दोनों के बीच बातचीत हुई, इस बात का अब तक खुलासा नहीं हो पाया है। लेकिन समय समय पर एनडीए में शामिल jitanrammanjhi भी भारतीय जनता पार्टी पर लगातार हमला बोलते आ रहे हैं। बांका मदरसे में हुए ब्लास्ट को लेकर भी मांझी ने भारतीय जनता पार्टी पर जमकर हमला बोला था। मांझी ने भारतीय जनता पार्टी को सलाह देते हुए कहा था कि आतंकवाद का कोई धर्म नहीं होता है। ट्वीट करते हुए मांझी ने लिखा था कि गरीब दलित जब आगे बढ़े तो नक्सली, गरीब मुसलमान जब मदरसे में पढ़े तो आतंकी। भाई साहब, ऐसी मानसिकता से बाहर निकलिए, यह राष्ट्र की एकता और अखंडता के लिए ठीक नहीं है। साथ ही उन्होंने इस घटना की उच्च स्तरीय जांच की मांग भी की थी। हालांकि अब गाहे बगाहे आरजेडी और कांग्रेस लगातार jitanrammanjhi और जेडीयू को ऑफर देती रह रही है कि बिहार में महागठबंधन के साथ आइए और एक साथ सरकार हम मिलकर बिहार में चलाएं। लेकिन अब congress ने भी दावा कर दिया है कि नीतीश सरकार कार्यकाल पूरा नहीं कर पाएगी, बहुत जल्द ही महागठबंधन सत्ता में लौटेगी। जी आपको बता दें, एलजेपी में मचे बवाल के बाद बिहार की राजनीति पूरे तरीके से बदली हुई दिखाई दे रही है। अब इस बिहार की गरमाई राजनीति के बीच congress और जेडीयू के बीच बयानबाजी तेज हो गई है। एक तरफ जहां जनता दल यूनाइटेड ने दावा किया कि उनके संपर्क में congress के कई विधायक हैं, तो वहीं दूसरी तरफ अब congress ने पलटवार करते हुए दावा कर दिया है। दावा करते हुए कहा कि नीतीश कुमार की सरकार बिहार में पांच साल का कार्यकाल पूरा नहीं कर पाएगी। congress नेता ने दावा किया है। जी आपको बता दें, congress के दिग्गज नेता एमएलसी प्रेमचंद मिश्रा ने एक मीडिया से बातचीत करते हुए दावा किया कि बिहार में नीतीश कुमार सरकार अपना कार्यकाल पूरा नहीं कर पाएगी और जल्द ही tejaswiyadav के नेतृत्व में महागठबंधन की सरकार बिहार में बनेगी। उन्होंने कहा कि जेडीयू द्वारा लगातार बिहार में ऐसे माहौल बनाए जा रहे हैं क्योंकि एनडीए में शामिल jitanrammanjhi और मुकेश सहनी एनडीए से जाने वाले हैं। उन्होंने कहा कि जेडीयू ऐसा दिखाना चाहती है कि इन नेताओं के एनडीए से निकलने के बाद भी सरकार चलती रहेगी क्योंकि congress विधायक टूट जाएंगे। प्रेमचंद मिश्रा ने कहा कि विधानसभा में नीतीश सरकार गिरेगी और महागठबंधन की सरकार बनेगी। अब congress नेता एवं एमएलसी प्रेमचंद मिश्रा के इस दावे के बाद बिहार में राजनीतिक सरगर्मियां तेज होना लाजमी है। हालांकि गाय बगाए खुद एनडीए के नेता ही nitishkumar की आलोचना करते हुए दिखते हैं। दरअसल यह बात क्यों सामने निकल कर आई है, क्योंकि आपको बता दें, जनता दल यूनाइटेड यानी जेडीयू के एमएलसी संजय सिंह ने मंगलवार को दावा किया था कि congress के कई विधायक जेडीयू के संपर्क में हैं और जल्दी congress पार्टी टूटेगी। अब इसी का जवाब देते हुए congress के दिग्गज नेता प्रेमचंद मिश्रा ने सीधे सीधे यह दावा कर दिया कि बिहार में nitishkumar सरकार अपना पूरा पांच साल का कार्यकाल भी पूरा नहीं कर पाएगी और जल्दी tejaswiyadav के नेतृत्व में महागठबंधन की सरकार बिहार में बनेगी। हालांकि राजनीति में ऐसे बयानबाजी लगातार होते रहते हैं, लेकिन यह बयानबाजी तब तूल पकड़ लेते हैं जब सरकार में शामिल नेता और विपक्षी पार्टी के नेता एक साथ मिलते जुलते और बैठते हैं। पिछले दिनों लालू प्रसाद यादव के बड़े बेटे तेज प्रताप यादव ने jitanrammanjhi से मुलाकात की थी, जिसके बाद यह अटकलें तेज होने लगी थी कि क्या jitanrammanjhi महागठबंधन में जाएंगे। हालांकि मुलाकात के कुछ घंटों बाद ही उन्होंने इस बात को साफ कर दिया था कि यह मुलाकात राजनीतिक नहीं बल्कि पारिवारिक मुलाकात थी। लेकिन दोनों के मुलाकात ने इस अटकलों को और भी ज्यादा हवा दे दिया था कि क्या हम के मुखिया एनडीए को छोड़कर महागठबंधन के साथ जाएंगे। हालांकि शाम होते होते आरजेडी के प्रवक्ता मृत्युंजय तिवारी ने यह दावा कर सबको चौंका दिया था कि तेज प्रताप यादव मुकेश सहनी के पास लालू प्रसाद यादव का संदेश लेकर पहुँचे थे और उस संदेश पर मांझी ने अपनी सहमति दे दी है। उन्होंने अभी दावा किया कि अगर यह सहमति कायम रहती है तो अब सरकार के लिए संकट की घड़ी वास्तव में आ गई है। हालाँकि राजनीति में कब क्या हो जाए, कब कौन किधर की तरफ़ पलटी मार ले, यह कुछ भी कहा नहीं जा सकता है, क्योंकि राजनीति में हर चीज़ संभव है। राजनीति में कभी भी कोई भी उलट फेर हो सकता है। हालाँकि jitanrammanjhi कई बार यह साफ़ कर चुके हैं कि वो सरकार में रहते सरकार की आलोचना करते रहेंगे, क्योंकि जहां पर जनता की बात सामने आएगी वहां पर वो भारतीय जनता पार्टी से भी लड़ने में नहीं चूकेंगे। लेकिन उन्होंने यह भी साफ कर दिया कि वह एनडीए का हिस्सा अभी हैं और आगे भी रहेंगे। हालाँकि congress किस आधार पर यह दावा कर रही है कि नीतीश सरकार अपना कार्यकाल पूरा नहीं कर पाएगी और सत्ता में महागठबंधन लौटेगी। हालाँकि इससे पहले भी आरजेडी के नेता अमरनाथ गामी ने भी एनडीए सरकार गिरने का दावा किया था। अमरनाथ गामी ने एक प्रेस को संबोधित करते हुए कहा कि बिहार में अब आरजेडी की सरकार बनेगी और jitanrammanjhi इस सरकार के संदेश वाहक हैं जो nitishkumar तक मैसेज पहुंचा रहे हैं। उन्होंने कहा कि nitishkumar अब केंद्र की राजनीति करेंगे, nitishkumar प्रधानमंत्री के दावेदार हैं। आरजेडी नेता अमरनाथ गामी ने दावा करते हुए कहा कि tejaswiyadav बिहार के मुख्यमंत्री बनेंगे, nitishkumar बिना मन से भारतीय जनता पार्टी के साथ इस सरकार में बने हुए हैं। हालाँकि आरजेडी नेताओं और congress नेताओं का दावा कितना सही साबित होता है और कितना गलत, यह तो समय आने पर ही पता लगेगा। लेकिन आपको क्या लगता है बिहार की राजनीति में क्या चल रहा है? आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दें।